ये शाया है भविश्य वक्ता की पुस्तक अध्या 51. ये शाया है अध्या 51. हे धर्म पर चलने वालो, हे यहोवा के ढूनने वालो, कान लगा कर मेरी सुनो. जिस चट्टान में से तुम खोदे गए हो और जिस खानी में से तुम निकाले गए हो, उस पर ध्यान करो. अपने पुरुष इबराहिम और अपनी माता सारा पर ध्यान करो. जब वह अकेला था, तब ही से मैंने उसको बुलाया, और आशिश दी, और बढ़ा किया. येहोवा ने सियोन को शांति दी है, उसने उसके सब खंधरों को शांति दी है, और वह उसके जंगल को अधन के समान, और उसके निर्जल देश को येहोवा की वाटिका के समान बनाएगा, उसमें हर्ष और आलंद और धन्यवाद और भजन गाने का शब्द सुनाए पड़ेगा. हे मेरी प्रजा के लोगों, मेरी ओर ध्यान धरों, हे मेरे लोगों कान लगा कर मेरी सुनों, मेरी ओर से व्यवस्त दी जाएगी, और मैं अपना नियम देश देश के लोगों की जोती होने के लिए स्थेर करूँगा, मेरा धर्म निकट है, मेरा उद्धार प्रगट है, मैं अपने भुजबल से देश देश के लोगों का न्याय करूँगा, द्वीप, मेरी बाट जो हेंगे, और मेरे कपड़े के समान पुरानी हो जाएगे, और उसके रहने वाले योही जाते रहेंगे, परन्तु जो उद्धार मैं करूँगा, वह सर्वदा ठैरेगा, और मेरे धर्म का अंतर न होगा, हे धर्म के जानने वालों, जिनके मन में मेरी व्यवस्ता है, तुम कान लगा कर मेरी मनुषों की नामधराई से मद डरो, और उनके निंदा करने से विस्मित न हो, क्योंकि घुन उन्हें कपड़े की नाई, और कीड़ा उन्हें उनकी नाई खाएगा, परन्तु मेरा धर्म अरंत काल तक बना रहेगा, और मेरा उद्धार पिढ़ी से पिढ़ी तक बना हे यहोवा की भुजा, जाग, जाग, बल्धारंकर, जैसे प्राचिनकाल में और बीते हुए पिढ़ीयों में वैसे ही अब भी जाग, क्या तू वही नहीं है, जिसने रहब को टुकड़े टुकड़े किया, और मगरमच को छेदा, क्या तू वही नहीं है, जिसने समुदर क अर्थात गहेरे सागर के जल को सुखा डाला, और उसकी थाह में अपने छुडाय हों के पार जाने के लिए मारगर निकाला था, सो यहवा के छुडाय होए लोग लटकर जैजिकार करते हुए सियोन में आएंगे, और उनके सिरोप पर अत्यंत आनंद गुंजता रहेगा, ह वेहर्ष और आनंद प्राप्ते करेंगे, और शोक और सिस्कियों का अंत हो जाएगा, मैं ही तेरा शांति जादा हुए, और तू कौन है जो विनाशी मनुष्य से, और घास के समान मुर्जाने वाले आदमी से डरता है, और आकाश के तानने वाले, और पृत्वी की नेव डालने वाले अपने करता यहवा को भूल गया है, और जब द्रोही नाश करने को तयार होता है, तब उसकी जलजलाहट से दिन भर लगातार थर थराता है, परन्तु द्रोही की जलजलाहट कहा रही, बंधुवा शिग्रही स्वतंतर किया जाएगा, वहां गड़े में न मरन पाएगा, और उसे रूटी की कमी न होगी, जो समुद्र को उथल पुथल कर करता है, जिससे उसकी लहरों में गरजना होती है, वहां मही तेरा प्यहवा परमिशुर हूँ, मेरा नाम सिनाओ का यहवा है, और मैंने तेरे मुह में अपने वचन डाले, और अपने हाथ की जाहो, हे यरुशलेम, जाग, जाग, उट, खड़ी हो जा, तुने यहवा के हाथ से उसकी जलजलाहट के कटोरे में से पिया है, तुने कटोरे का लड़कडा देखने वाला मद पुरा पी लिया है, जितने लड़कों ने उससे जन्म लिया, उनमें से कोई न रहा, जो उसक अगुवाई करके ले चले और जितने लड़के उसके पाले पोसे उनमें से कोई न रहा जो उसके हाथ को थाम ले ये दो विपत्या तुझ पर आपड़ी हैं। यहवा की जलजलाहट और तेरे परमिश्वर की धमकी के कारण वे अचेक पड़े हैं। इस कारण हे दुखियारी, तु मतवाली तो है, परं तु दाख मधो पीकर नहीं। तु यह बात सुन। तेरा प्रभु यहवा जो अपनी प्रजा का मुकदमा लड़ने वाला तेरा पर काटोरे को अर्थात अपनी जलजलाहट के काटोरे को तेरे हाथ से ले लेता हूँ, जिससे तुझे उसमें से फिर कभी पीना न पड़ेगा। और मैं उससे तेरे उन दुख तेने वालों के हाथ में दूँगा, जिन्होंने तुझ से कहा कि लेट जा, कि हम तुझ पर कुझ बड़े लेगा, जिससे तुझा कि लेगा झालों के लेगा। आपे लेगा कि लेगा उसमें से कहा कि लेगा।